ओम नमस्षिवाए तंत्र के रचाईता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा गुप्त मोहिनी मंत्र जो की लाखों वर्षों से छिपाया गया था ये एक ऐसा चमतकारी मंत्र है जिससे कि किसी को भी अपनी और आकरशित किया जा सकता है इस मंत्र की सहायता से आप किसी को भी अपने अनुकूल कर सकते हैं कई बार ऐसा होता है कि मेरे पास ऐसी कमेंट्स आती है कि आफिस में जो है वो किसी को अपने आधीन करना चाहते है और इसके लिए उनको help चाहिए तो ये मंत्र सटी काम करेगा यदि किसी को influence करना हो किसी को अपनी और आकरशित करना हो तो इस मंत्र का प्रियोग अवश्य कीजेगा मंत्र बड़ा ही सरल है और इसकी विधी जो है वो भी बड़ी सरल है कि जो मंत्र है इसको तस्वीर पे करना होता है यदि आपके पास अपने साध्य के अपने इश्ट जो भी आपके चहेते हैं जो भी आपके मन में बसे हुए है उनकी तस्वीर यदि आपके पास है तो आप इस मंत्र से उनको अपनी और खीच सकते है यदि तस्वीर ना हो, आपने बस एक बार देखा हो तो भी इस मंत्र का प्रियोग किया जा सकता है कई बार ऐसा होता है कि जो वन साइडेड लब में होते हैं उनके पास कोई डिटेल नहीं होती बस भीतर ही भीतर जो है वो कर रहे होते हैं तो उनके लिए भी ये जो प्रोसेस है बहुत बढ़िया है इस मंत्र का प्रियोग किया जा सकता है लगभग 7-8 साल पहले मैंने इस मंत्र का प्रियोग किया था और जिस व्यक्ति को मैंने ये मंत्र दिया था इस मंत्र ने अपना काम बखूबी किया और इतना बहतरीन असर दिखाया कि मैं भी बहुत चक्का रहा है कि आज के युग में भी इस तरह की शक्तियां काम करती है देखा जाये तो मानव के जीवन में कोई विशेश परिवर्तन नहीं आया है वर्षों पहले भी जो मनुष्य था वो रोटी खाता था और पानी पीता था वो जो उसके पास ग्यान था वो सारा कुछ वो खोच चुका है कुछ ऐसा था जो कि अतुल्ले था जिसकी कि कुछ तुलना ही नहीं की जा सकती एक ऐसा ग्यान जिससे कि आप जो चाहें वो पा सकते है तो समय के साथ ग्यान बढ़ना चाहिए था लेकिन यहाँ पर जो है हमारा ग्यान लुप्त हो जुका है तो मोहिनी के जितने भी मंत्र मुझे मिलते हैं उन मंत्रों का संग्रे करके मैं आप तक पहुचाता हूँ और ये जो मंत्र है ये एक विशिष्ट परकार का मंत्र है जो कि मैंने आपके लिए संभाल कर रखा हुआ है तो मेरे गुरुजों ने मुझे से कहा था कि ये किसी भी अपात्र को नहीं देना है कुपात्र यदि से ग्रहन करेगा तो इस मंत्र का प्रभाव उल्टा हो जाएगा कभी भी किसी का अनिष्ट करने के लिए इस मंत्र को प्रयोग में ना लाए यदि दिल में सच्चा प्यार हो तभी इस मंत्र को चलाएं इसका प्रयोग करें अन्य था इसके दुश्पने नाम भी हो सकते हैं आपको इस मंत्र की क्रिया शुरू करने से पहले अपने आपको साथवी करना होगा किसी भी तरह का मादक परदारत यदि आप खाते हैं पीते हैं तो उसे छोड़ दीजिए बीडी, गुठखा, सिगरेट, दारू, शराब, मीट, अंडा ये सब छोड़ दीजिए कई लोग मेरे पास आते हैं जो कहते हैं कि गुरुजी हम तो सिर्फ अंडा खाते हैं तो वो तो वेजेटेरिन में आता है तो इस तरह के वेजेटेरिन जो हैं वो भी सात्विक हो जाएं, सब कुछ छोड़ दें इवन जो आपके विचार है, जो आपके थौट्स है ना उनको भी प्योर कीजिए इतनी शुद्धता चाहिए इस प्रियोग में जब इतनी शुद्धता आपकी भीतर आ जाए तो मेरे इस मंत्र का जो है इसका गुमफन कीजेगा, इसको रट लीजेगा एक तालिस दिन तक इसको रटिए 108 की संख्या में 108 की संख्या में इसको जब आप रटेंगे तो ये सिद्ध हो जाएगा किसी भी ऐसे मूरत पे जब सुबह हो रखी हो जैसे की जब सुबह होने वाली हो जब रात और दिन मिलते हैं उस पहर में आपको ये करना है सुबह के समय जब दिन होने वाला हो लेकिन हुआ ना हो उसे ब्रह्म मूरत कहते हैं उस ब्रह्म मूरत की बेला में आपको ये मंत्र 108 की संख्या में जब लेना है रोज 41 दिन तक कीजिए तो ये सिद्ध हो जाएगा उसके बाद जिसे एक आँख भर उठा कर ये मंत्र एक बार बोल देंगे वो आपके वश में हो जाएगा लेकिन इस मंत्र में जो अमूकी है वहाँ पर साध्य का नाम लेना है और उसी व्यक्ति को आप अपनी और आकरशित कर पाएंगे तो मंत्र सुन लीजिए थोड़ा सा लंबा है तो इसको याद करने के बाद ही शुरू कीज़ेगा मंत्र है अब जहाँ पर अमूकी आया है यहाँ पर आप अमूक जो भी व्यक्ति है जैसे आपके हस्बंड होगे आपकी वाइफ होगी जो भी जिससे भी आप चाहते हैं कि वो आपके आधीन हो जाए आपकी बात माने और सदैव आपकी ही सुने तो उनकी जो है उनका जो नाम है वो आप यहाँ पर ले सकते है इस मंतर को प्रती दिन सुभह या शाम 108 की संख्या में आपको जपना है 41 दिनों तक 41 दिनों की यह साधना करने के बाद यह जो है सिद्ध हो जाएगा सिद्ध करने के बाद इस मंतर का आपको प्रयोग कर लेना है किसी पर भी जिस भी अमुक व्यक्ति का आप नाम लेकर इसको सिद्ध करेंगे इससे सिर्फ वही व्यक्ति आपसे आकरशित होगा अगर कई बार ऐसा भी होता है कि थोड़ा सा कन्फूजन होता है कि गुरुजी मैंने तो इस नाम से किया दो कि मैं इससे किसी और को आकरशित कर सकता हूँ तो ये संभव नहीं है जिसके नाम से आप इसको इन्फ्यूज करेंगे इसको उर्जा देंगे उसी नाम से वो जो व्यक्ति है वो आकरशित होगा तो कभी भी किसी और कौकरशित ना करें जिसका नाम आपने लिया है पस उसी कौकरशित करें तभी ये काम करेगा कई बार ऐसा होता है कि समय क्या भाव में कई लोग जो हैं इस मूरत में नहीं कर पाते ब्रह्म मूरत में उठ नहीं पाते तो उनका जो ये मंत रहे काम नहीं करेगा मैंने आपको बताया या तो ब्रह्म मूरत या फिर शाम का जो समय होता है न जब रात होने वाली हो लेकिन हुई ना हो बस एक जो सूरज की लाली महो वो चारो तरफ फैल गई हो और बस रात होने ही वाली हो अंधेरा चाने वालों लेकिन चाया ना हो उस समय पर भी कुछ चमतकार होते हैं तो उस समय पर भी आप 108 इसको कर सकते हैं उस समय पर बैठिये ध्यान लगाईए और 108 की संख्या में इस मंतर का गुमफन कर दीजिए 41 दिनों तक या दिया आप रोज इसे करते हैं तो यकीन मानिया आप जिसका भी नाम लेकर इस मंतर का गुमफन करेंगे वो बस देखते ही देखते आपकी माला जपने लग जाएगा मैंने अब तक जिस जिसको ये मंतर दिया है इस मंतर ने अपना काम बखूबी किया है बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं जो कहते हैं कि गुरुजी सब कुछ ट्राय कर ले लेकिन कुछ भी नहीं लग रहा ऐसी स्थिति में आप इसका प्रियोग करके देखीगा ये मंतर कभी खाली नहीं जाता मुहनी का चमतकारी मंतर जो की एक बार करने पर ही लग जाएगा जो विधी मैंने आपको बताई है उसी विधी से कीजेगा और फिर चमतकार देखिए कैसे सामने वाला आपके आगे नतमस तक हो जाएगा मैंने लाखों लोग के काम बनाए हैं इस मंतर से और इसने मुझे आज तक निराश नहीं किया इसलिए इसको मैंने 100% साटिस्फैक्शन वाले वीडियोज में रखा है जो की आपको लाख देंगे ही देंगे बस आपको मंतर चलाना आने चाहिए किस तरह से मंतर चलाते हैं इस मंतर को यदि एक बार भी किसी पर कर दिया तो वो सोते जागते बस आप ही किमाला जबेगा मंतर को अच्छी तरह से याद करके उसका गूमफन उसका प्रणाउमसेशन ये सब ध्यान में रखते हुए जब आपके मंतर करते हैं तो ये बहुत जल्दी फलित होता है यदि एकदम भाग भाग के कोई किसी भी टाइम पर कर रहा है कोई मूरत नहीं है कोई दिथी नहीं है तो उस समय पर ये मंतर काम नहीं करेगा एक बार इसके बारे में अच्छी तरीके से कहीं पर कुछ तूटी ना हो कोई आपका प्रनांसेशन ठीक ना हो रखा हो आप किस तरह से बोल रहे हैं क्या आपके विचार हैं वो सब एक बार मुझसे साजह कीजीगा 999-284-1625 पर इसके बाद सारा कुछ देखकर मैं आपको बताऊगा कि आपको कैसे करना है आप मुझे मेल भी कर सकते हैं info at the rate mohinividya.com पर धन्यवाद